आज हमारे साथ इस वीडियो पॉडकास्ट में एक टीवी एक्टर के तौर पर कृष्णकांत सिंह बुंदेला मौजूद हैं। लगभग 40 सीरियल्स वो आ, कर चुके हैं और टीवी की दुनिया में एक जाना पहचाना चेहरा बन चुके हैं।
देखिए, एक्टर बनने का सपना तो बहुत लोगों का होता ही है, तो उसको लगभग हाँ, और हम करीब दीपिका पादुकोण और सैफ अली खान जी के सीन के लिए वहाँ पर 45 मिनट तक खड़े रहे कि अभी वो कॉरिडोर से निकलेंगे और हम उनको देखेंगे।
हम्म भारत में जन्मे लगभग हर दूसरे इंसान का होता है। हम्म
अचानक कॉरिडोर वो दरवाज़ा खुला और अमिताभ बच्चन जी बाहर आए। मतलब मैं शॉक्ड हो गया देखकर। उसमें से उन्होंने बोला कि आपको सौ रुपये कमीशन देना पड़ेगा।
हम्म
मैंने कहा मैं दो सौ दूंगा, आप अमिताभ सर के पास खड़ा कर देना।
हम्म
<laughs> तो बोले कि आप रामलीला में काम करेंगे? मैंने कहा हाँ, लेकिन मैं बनूंगा क्या? बोले आपको लंकेश बनाएंगे। मैंने कहा एकदम से आप लंकेश बता रहे हो? सुन बाणेश है बेशक अभिमान तुझे, बक्ता बेकार क्या सिखाता है ज्ञान को। तो मैंने कहा सर मैं ऐसा नहीं बोल पाऊंगा, मैं अपने स्टाइल में बोलूंगा।
हम्म फिर आपने कैसे बोल के सिखाया उनको?
सुन बाणेश है बेशक अभिमान तुझे, बक्ता बेकार का सिखाता है ज्ञान को। अरे गेंद की तरह उठाया कैलाश को, नंदीगण उमा सहित शंकर भगवान को। आज तो धनुष ही अकेला है, भाषे कमलेश को नहीं मेरी शान को। मैं रावण रणबंका, मोहे काल की ना शंका, नित्य बाजत है डंका, विदित सब जहान को। <laughs> तो ये
टीवी पर काम मिलता कैसे है, उसको कैसे अप्रोच करना पड़ता है एक एक्टर को?
आज का यूथ ये सोचता है कि हम सुंदर हैं बाय फेस, या हमको डांस आता है, या हम हमारी बॉडी अच्छी है, है ना, और हम रील्स अच्छे बना लेते हैं, हम लिपसिंग कर लेते हैं, तो शायद हम उसके लिए केपेबल हैं।
हम्म हम्म
तो जब आप वहाँ जाते हैं तो सबसे पहले तो टीवीज़ में क्या होता है कि आप जो काम करते हैं उसका पेमेंट आपको मिलता है तीन महीने बाद।
अच्छा।
तो तीन महीने बाद का साढ़े तीन या चार महीने भी हो जाता है, पाँच महीने भी हो जाते हैं।
हम्म
तो जब आप यहाँ से जाओ तो कम से कम साल भर का आपका राशन होना चाहिए आपके साथ।
हम्म हम्म
मैं जिनको जानता हूँ बड़े बड़े कलाकार हैं, वो एक एक लाख तक लेते हैं पर डे, पर डे एक लाख सवा लाख तक भी हैं।
हम्म
और कुल मिलाकर आप अगर ज़्यादा पब्लिक या ज़्यादा लोगों को एंटरटेन कर पा रहे हो तो आपको ज़्यादा पैसा मिलेगा।
हम्म टीवी जगत में और सिनेमा के जगत में बेसिक फर्क क्या है?
बजट का यही रहता है। अगर मैं आ, किसी मूवी के डायरेक्टर से बता दूं कि मैंने चालीस सीरियल में काम किया है तो मुझे लेगा ही नहीं।
हम्म हम्म तो ये काम के बदले जिस्म मांगने वाली जो एक थ्योरी आई थी इंडस्ट्री से, उसमें कितनी सच्चाई है और कितना डार्क पहलू है ये इंडस्ट्री का?
हाँ, मुझे लगता है कि आजकल लड़कियां खुद से भी ये सब करना चाहती हैं।
हम्म, थोड़ा माहौल भी ओपन है।
अप्रोच करना चाहती हैं। आपने देखो कि ओटीटी पे कितना गंदा माहौल भी चल रहा है। अब उसमें जो लड़कियां आ रही हैं वो वेल अच्छे घ- घराने की भी हैं।
हम्म। बुंदेलखंड जिस इलाके से आप आते हैं वहाँ सिनेमा की बहुत तरक्की नहीं हो रही है, या तरक्की के तौर पर हम भोजपुरी रास्ते पर जा रहे हैं।
साउथ का जो स्ट्रक्चर है, मॉडल है, वो केवल और केवल इस बात पे है कि वो स्टोरी लाएंगे अच्छी और संस्कारों के साथ छेड़खानी नहीं करेंगे जो बॉलीवुड कर रहा है।
हम्म।
आप अगर बुंदेलखंड के संस्कार को लाएं, अब मुझे लगता है हमारे बुंदेलखंड में इतने प्यारे कलाकार हैं, इतने सारे हैं कि सब लोग अगर मिल के काम करें तो बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें बन सकती हैं।